हेलो दोस्तों, you and Me में आपका फिर से स्वागत है। आज फिर हाजिर है आपके लिए एक अच्छी सी और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर। दोस्तों, अभी दो तारीख से शुरू होने वाले श्राद्ध और सत्रह तारीख को खत्म होने वाले श्राद्धों से रिलेटेड आज ये वीडियो है। हमें अपने पितरों को कैसे खुश खुश रखना चाहिए, उनको कैसे हमें श्राद्ध निकालने चाहिए, कैसे हम उनका आशीर्वाद प्राप्त करें, कैसे उन्हें तांत्रिक, अगर किसी के पितर तांत्रिक क्रियाओं में बंधे हुए हैं तो उन्हें कैसे छुड़ाया जाए। हमारे पितर अगर खुश होंगे तो हमारे घर में धन की बरकत होगी, हमारे काम धंधे सही होते हैं। लेकिन अगर हमारे पितर ही तांत्रिक क्रिया में बंधे होते हैं, वो हमारा साथ नहीं देते तो हमारा कोई भी कार्य अच्छे से नहीं बन पाता। ये वीडियो हमारे पितरों से रिलेटेड है। हमें पितरों को कैसे खुश रखना चाहिए, कैसे उनका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। हमसे ऐसी छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं जो हम अपने पितरों को नाराज कर देते हैं और हम अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त नहीं कर सक, कर पाते। हमें हमारी बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं कि हमें श्राद्धों के टाइम पे कौन कौन सा वृक्ष लगाना चाहिए जिससे हम उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकें और किस किस चीज से उन्हें खुश करना चाहिए, कौन सी सामग्री हमें हमें बनानी चाहिए, कौन सी कैसे हमें ब्राह्मणों को खाना खिलाना चाहिए और कैसे सोम करना चाहिए, कैसे गाय को खिलाना चाहिए जिससे कि उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकें। हमारे इस चैनल you and Me पे ऐसी बहुत सारी वीडियो हैं जो वास्तु दोषों से वास्तु दोष है घर में है उसको कैसे ठीक किया जा सके, कैसे ठीक किया जा सके, या तांत्रिक क्रियाओं में घर अगर बंधा हुआ तो उसको कैसे ठीक किया जा सके। ऐसी बहुत सारी वीडियो हमारे चैनल पर देखने को मिलेगी जो आप मतलब कर सकते हैं। हमें कौन सा कौन सी सामग्री किस दिशा में रखनी चाहिए और हमें किस टाइम पे गृह में प्रवेश करना चाहिए, हमें अपनी नींव में क्या दबाना चाहिए जिससे घर में सुख शांति रह सके। और अगर आपको स्टॉक मार्केट या घर पे ही रहकर आप काम धंधा शुरू करना चाहते हैं तो उसको उसके लिए हमने एक नया चैनल भी बनाया है, टेक्निकल स्टॉक मार्केट। अगर आप घर पर ही रहकर काम धंधा शुरू करना चाहते हैं, टेक्निकल फॉर स्टॉक मार्केट पे आकर आप हमारी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियो को देख सकते हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूर्णिमा में श्राद्ध विधि और कैसे अपने पूर्वजों का आशीर्वाद प्राप्त करें और कैसे विधि विधान से आप अपने पितरों को खुश करें, इसी बारे में बताना चाहती हूँ।
सबसे पहले सबसे पहले आपको क्या करना है? सबसे पहले आपको अपने किचन में किचन में जाना है, वहाँ पर झाड़ू पोछा विधि विधान से करना है और विधि विधान से पोछा करने के बाद आपको सामग्री बनानी है। सामग्री बनाने के बाद आपको क्या करना है, उनकी तस्वीर, जिस भी पितृ का आप श्राद्ध निकाल रहे हैं, उनकी तस्वीर को सामने रखना है। तस्वीर को सामने रखने के बाद उन्हें चंदन की या सफ़ेद फूलों की या गुलाब के फूलों की माला अर्पित करनी है। माला अर्पित करने के बाद आप उन्हें चंदन का तिलक लगाएँ। सफ़ेद चंदन का तिलक हो तो और भी अच्छी बात है, उन्हें सफ़ेद चंदन का तिलक ना भी हो तो भी चलेगा या किसी दूसरे चंदन का तिलक आप लगा सकते हैं। उनका तिलक लगाने के बाद जो आपने सामग्री यानी कि खीर खीर बनाई है, पूरी बनाई है और रोटी बनाई है, जो उनके नाम की आपने निकाली है, वो आपको अब उस पितरों के सामने रखनी है। जो तस्वीर आपने ली हुई है अपने पितर की, उसको सामने रखना है। और पितरों की जो आप खीर बनाए, उस खीर में इलायची, केसर, शक्कर, शहद आदि के मिश्रण से बनाए या उसमें मिला लें। मिलाने के बाद आपको क्या करना है, मिलाने के बाद आपको एक गाय का गोबर का उपला लेना है। गाय के गोबर का उपला ले लेकर उसके ऊपर रोटी, खीर और जो सामग्री आपने मिलाई है उसके ऊपर आपको भोग देना है। भोग देने के बाद उस गाय के गोबर गाय के गोबर में अग्नि प्रज्वलित करनी है। अग्नि प्रज्वलित करने के बाद आप अपने पितरों के निमित्त तीन पिंड बनाकर आहुति दें। तीन पिंड बनाकर उस अग्नि गाय के गोबर के अंदर मतलब आहुति देनी है या पिंड बनाकर उसके अंदर डालना है और अग्नि देनी है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपने अग्नि दे दी, अपने मतलब श्राद्ध निकाल दिए। उसके बाद आपको जो आपका खाना बचा हुआ है उसको गाय को खिलाना है। गाय के बाद कौवों को, कौवों के बाद आपको कुत्तों को प्रसाद के रूप में ग्रहण करवाना है। और जो आपका कुल कुल का जो ब्राह्मण है, ब्राह्मण को अपने घर बुलाना है और घर बुलाने के बाद उसको खाना खिलाना है, वस्त्र देने हैं, जो भी जो भी आपकी श्रद्धा अनुसार हो वो वस्त्र देने हैं। और उसके बाद आपको उस ब्राह्मण के चरण स्पर्श करने हैं, उनका आशीर्वाद लेना है ताकि वो घर के जो हमारे पितर हैं वो आपको उसके रूप में आशीर्वाद दे। उसके बाद आपको स्वयं भी भोजन करना है। भोजन करने के बाद आप अपने पितरों को पितरों को याद करें, उनको दिल से दिल से याद करें और उनसे अगर आपके पहले कोई मतलब भूल हो गई हो या आप क्षमा याचना करने, करना चाहते हैं तो उनसे हाथ जोड़कर विनती कर सकते हैं या माफ़ी मांग सकते हैं, जिससे कि आप, आपको लग रहा हो कि हमारे पितर खुश नहीं हैं हमसे। तो आप उस दिन, श्राद्ध वाले दिन, जिस जिस दिन उनका श्राद्ध है, उस दिन उनसे माफ़ी मांग सकते हैं या पश्चाताप कर सकते हैं। अगर आप इन, इस विधि से, इस विधि विधान से श्राद्ध निकालते हैं तो आपके पितर अवश्य ही आपसे खुश होंगे। ये जो उपाय हैं हमारे जाने पहचाने और किए हुए ही उपाय हैं। इसी तरीके से हम भी अपने श्राद्धों को निकालते हैं या अपने पितरों को खुश करते हैं। यदि हमारे घर के पितर हमसे खुश होते हैं तो हमारे घर में खुशहाली होती है, धन की बरकत होती है, हमारे काम धंधे चलते हैं। यदि हमारे पितर ही खुश नहीं होते तो हमारे सारे काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। आपको अपने पितरों को खुश करने के लिए ऐसे ही अपने घर में श्राद्धों को निकालना चाहिए। अगर आपके इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप जानने के लिए आप नीचे कमेंट में क्वेश्चन रख, लिख सकते हैं और संडे वाले दिन हम लाइव शो करते हैं, आप उसमें भी अपने क्वेश्चनों को पूछ सकते हैं। सुपर चैट के तरीके आप हमें, सुपर चैट के ज़रिए आप हमसे आमने सामने बात कर सकते हैं। एक दोस्त ने हमसे पूछा था कि गाय का गोबर, गाय का गोबर कैसा होता है, वो उपले कैसे होते हैं, ये जानने के लिए आप देखिए। देखो दोस्तों, गाय के गोबर ऐसा होता है, गाय के गोबर के जो उपले होते हैं ऐसे होते हैं। इनको, इसके छोटे से हिस्से को हमें तोड़ना है और तोड़कर इसको गैस के ऊपर रखकर आपको मतलब इसको सिलगा लेना है या अग्नि प्रज्वलित कर लेनी है। जब ये पूरा मतलब सिलक जाए तो इसके ऊपर आपको खीर या जो भी आपने सामग्री बनाई है उसके डालना है और उसके ऊपर थोड़ा घी डालकर आपको अग्नि प्रज्वलित करनी है। ये आपको मार्केट से मिल जाते हैं या जहाँ पे गाय वगैरह रखते हैं वहाँ पर भी ये उपले उपलब्ध हो जाते हैं या आसानी से मिल जाते हैं, आप कहीं से भी इन्हें ले सकते हैं। और भी ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.